हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 9 का गणित का सॉल्यूशन देखेंगे, जो आप लोगों का एग्जाम आज जो है 28 October को जो आप लोग का संपन्न हो गया है। ठीक है, तो चलिए इसके answer key को देखते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। सबसे पहला सवाल आपसे कहा जा रहा है कि समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल के लिए सूत्र क्या होता है। ठीक है, तो देखिए समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वो आधार गुना ऊंचाई होता है। क्या होता है? आधार गुना ऊंचाई होता है, इसको याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए क्या है, किसी समांतर चतुर्भुज में एक विकर्ण खींचा जाता है तो कितने समान क्षेत्रफल वाले त्रिभुज प्राप्त होंगे। मान लीजिए एक समांतर चतुर्भुज है इस प्रकार से और उसमें एक ही विकर्ण खोजे खींचा जाएगा तो दो ही त्रिभुज यहाँ पे प्राप्त होते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर तीन पे ये कह रहा है एक समांतर चतुर्भुज का आधार 10 सेंटीमीटर, क्षेत्रफल 50 सेंटीमीटर है, तो इस चतुर्भुज की ऊंचाई क्या होगी। तो देखिए समांतर चतुर्भुज का जो है आधार दे दिया है, चतुर्भुज की ऊंचाई पूछा ना, आधार आपके पास है। ठीक है, समांतर चतुर्भुज का आधार आपके पास है, क्षेत्रफल आपको मालूम है उसकी ऊंचाई। देखिए क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है आधार गुना ऊंचाई। क्या होता है? आधार गुना ऊंचाई। तो आपके पास क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल कितना है? पचास। आपके पास आधार जो है, आपसे आधार आपको दे दिया है दस, आपको ऊंचाई निकालना है, आपको ऊंचाई निकालना है, तो दस से इसको काट दीजिएगा तो कितना आ गया? पाँच। तो आपको पाँच आ गया। देखिए कहाँ पर है पाँच, पाँच सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर ए में आंसर आ जाएगा। उसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर चार पे ये कह रहा है कि एक समांतर चतुर्भुज का आधार आठ सेंटीमीटर और ऊंचाई छः सेंटीमीटर है, क्षेत्रफल निकालिए। तो देखिए आधार है और ऊंचाई है, क्षेत्रफल बराबर होता है आधार गुना ऊंचाई, तो आठ गुना छः कर दीजिएगा, आठ छः के अड़तालीस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। समान आधार पर समान समांतर रेखाओं के बीच बने दो समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होता है? तो एक अनुपात एक होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, आते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। क्वेश्चन नंबर छः में आपसे कहा जा रहा है कि यदि एक समांतर चतुर्भुज का विकर्ण बराबर है तो वह क्या होगा। कौन से समांतर चतुर्भुज का विकर्ण बराबर होगा? तो आपको ऑप्शन नंबर सी, इसमें कोई विकर्ण है ही नहीं, इसमें भी नहीं है, इसका होगा ही नहीं, तो ऑप्शन सी ना होगा, जो बच जाएगा वही होगा। यहाँ पे देख लीजिएगा आप लोग, एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में यदि सी डी बी, ठीक है ध्यान से देखिएगा, यदि सी डी बी पैंतालीस डिग्री और कोण डी ए बी पैंसठ डिग्री है तो कोण सी बी डी का, सी बी डी का मान निकालना है आपको। ठीक है, ये देख लीजिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ को एक काम करते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ हम लोग को आप लोग को बता देते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सात और नौ और दस तीनों एक साथ बताएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आप आठ देख लो पहले। ठीक है, आठ को पहले देख लो क्या बोला, समांतर एक्स वाई का मान निकालना है। देखिए ये जो एक्स है और ये वाई है, ठीक है, ये एक्स है, यहाँ पे वाई है। समांतर चतुर्भुज में इन दोनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। ठीक है, याद रखिएगा, ये कोण और ये कोण कितना होना चाहिए? एक सौ अस्सी, तो एक सौ दस यहाँ है तो ये कितना होगा? सत्तर, तो एक्स बराबर कितना हो गया? सत्तर। अच्छा, ये और ये एक सौ अस्सी होना चाहिए, तो ये सत्तर है तो ये कितना हो जाएगा? वाई, वाई एक सौ दस हो जाएगा। ठीक है, तो सत्तर और एक सौ दस कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, अब आते हैं हम आपको बताते हैं क्वेश्चन नंबर नौ और क्वेश्चन नंबर दस को एक साथ।
सबसे पहले हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में। एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में यदि कोण सी डी बी पैंतालीस है और कोण डी ए बी पैंसठ है तो सी बी डी का मान आपको बताना है। चलिए देखिए इसका आंसर क्या होगा। चलिए आइए यहाँ पे आंसर में देख लीजिए, यहाँ पे एक फिगर आपको दिखा दे दिखाई दे दिया है, ठीक है। सी बी डी आपको पैंतालीस यहाँ पे दे दिया था, ठीक है, और ए बी डी का मान आपको दे दिया है ए बी डी, ठीक है, इसका मान आपको पैंतालीस डिग्री है, ठीक है। ये कैसे हुआ पैंतालीस, क्योंकि समांतर पैरेलल रेखा है, ठीक है, और यहाँ पे त्रिज्या कोण क्या होता है, ये बराबर होता है, ठीक है, तो ये भी पैंतालीस होगा। उसके बाद अगर हम बात करें कोण ए प्लस कोण बी, कोण ए प्लस कोण बी का जो मान है एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो यहाँ पर जो है इस बी वाले को तोड़ के लिख दिए हम लोग A B A B D plus C B D, ठीक है, एक सौ अस्सी, यहाँ पे वैल्यू पुटअप कीजिएगा, सी बी डी का मान आपको यहाँ पे निकल कर आ जाएगा सत्तर डिग्री, कितना निकल कर आएगा, सत्तर डिग्री, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी वहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, उसके बाद आराम से इसको आप समझ सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आइए। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे कहा जा रहा है कि एक समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई 20 सेंटीमीटर और क्षेत्रफल 250 सेंटीमीटर है, तो इस चतुर्भुज के आधार क्या होगा। तो देखिए हम लोग क्या ले, क्षेत्रफल बराबर क्या लिखते हैं, क्षेत्रफल आपको दिया 250, तो क्षेत्रफल 250 बराबर क्या हो, आधार गुना ऊंचाई, ठीक है। तो आधार बराबर क्या हो गया, आधार गुना ऊंचाई, ऊंचाई कितना है इसका 20 है, तो जब आप आधार निकालोगे ये 20 कहाँ चला जाएगा, इस 250 के नीचे आएगा कि नहीं आएगा, आएगा, ठीक है। अब इसको आप कटिंग कर लो दो से, और दो से पच्चीस को काटोगे साढ़े बारह बार में, साढ़े बारह का मतलब बारह पॉइंट पाँच, देखिए बारह पॉइंट पाँच कहाँ है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए कह रहा है कि एक समांतर चतुर्भुज का आधार अठारह सेंटीमीटर है और ऊंचाई तीन सेंटीमीटर है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या, आधार गुना ऊंचाई अठारह तीन चौवन हो जाएगा, ठीक है, चौवन, ऑप्शन नंबर डी। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। इसका जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसके बारे में हम लोग लास्ट मतलब कि नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे, सभी सब्जेक्टिव को आपको कराया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा।